स्चार्ट यह देखिए आज हम आपको सिखाएंगे साड़ी में इस तरीके से पतला सा बॉडर लगाना यह आप डोरी से भरके भी लगा सकते हैं और बिना डोरी के भी आज हम आपको बताएंगे कि यह डोरी बिना भरे आप यह आशा पॉटर कैसे लगा सकते हैं यह किनारी और यह पीछे से ऐसे मज़र आएगा तो यह देखिए यह हमने डोरी ली है यह हमारी एक तरफ से सिलाई लगा के फिनिश है और एक यह हमने ऐसे फिनिश कर दिया डबल कर दिया डोरी इस डोरी के टोटल चोड़ाई हमारी एक इंच है और अब ये डबल करने के बाद ये आधा इंच से थोड़ इसी ज्यादा 6 पॉइंट है अब हम इस डोरी को देखिए ये हमारा एक स्टेट पीस है इसमें मैं आपको ये डोरी रगा के दिखाते हूँ डोरी को हम साड़ी के उपर इस तरीके से रखेंगे जिससे कि इस फिनिश वाला एरिया साड़ी अंदर रह जाए और फिनिश वाला एरिया थोड़ा सा बाहर आ जाए ऐसे अब आप देखिए जितनी चोड़ी हमें डोरी की पाइपिंग निकालनी है उतने ही दूरी पे हमसे में सिलाई लगाते समय हमें मोटा बकिया इस्तमाल करना है ज्यादा बारिक बकिया इस्तमाल करने से फिनिशिंग नहीं आएगी जोल आ जाएगा ये देखिए कोरना पे से इसको ऐसे मोर दीजिए सुयं अंदर रखके अब थोड़ा सा हो जाएगा कोरना पे से सफाई से ऐसे मोर ये आप अब इस पर रहे है हुआ हुआ है हुआ है अ हुआ हुआ हाँ है यह देखे इस तरीके से हमारा बोडर लग गया अब हम इस बोडर को ऐसे पल्ट लेंगे इसको अब मशीन से प्रेस लगा के अच्छे से खोल लें ताकि फिनिशिंग अच्छी आए इसके बाद आप उल्टी साइड पर इसको ऐसे मोड़ देंगे यह देखें यह बोडर भार निकाल दिया आपने ऐसे लिया और इस बोडर के यहां किनारे पर अपने सिलाई लबादें किनारे के पास आप यह किनारा वनाएंगे यह देखें किनारे किनार इसके अफिर्णिश्ट देखें यह भीनों किनार आपने सिलाओें आपने साली इसके दानारे के यह भीन देखें यह देखिए इस परकार आपकी साड़ी में पाइपिंग लग जाएगी पीछे से इस तरीके से और आगे से इस तरीके से धन्यवाद